बारकर स्रिलंका के बीच तीन T20 और तीन वंडे की सीरीज खेली जानी है उससे पहले आज टीम इंडिया के नए हेट कोच गौतम अमीर प्रिस कॉन्फरेंस पर सामने आए है उनके साथ चीफ सेलेक्टर अजीत अगरकर भी थे मीडिया के कई वहाँ पर सवाल हुएं जिसके जवाब वहाँ पर कोच और सेलेक्टर ने दिया है सबसे पहला सवाल यही पूछा गया वहाँ पर क्या आपने हार्दिक पंडिया को कप्तान ना बना कर गल्ती की है या फिर सूरी कुमार यादो को कप्तान मनाने के पीछे का लॉजिक क्या है इस पर चीफ सेलेटर अजीत अगरकर ने जवाब दिया है उनका कहना है कि सूरी कुमार यादो वेल डिजर्विंग प्लेयर है ती टुएंटी में अपने आपको प्रूफ कर चुके हैं लंबे समय तक नंबर वन रहे हैं और एक ऐसे खिलाड़ी हैं चूकि लंबे समय तक खेल सकते हैं बिना किसी इंजरी के यानि साफ तोर परणों ने कहा दिया कि हार्दिक पंडिया चैंपियन प्लेयर हैं लेकिन हार्दिक पंडिया के साथ इंजरी के शूज हैं इस वज़ा से हार्दिक पंडिया कप्तानी के रेस से बाहर हो गए जरूर वाइस कैप्टन थे टीम इंडिया के T20 वर्ड कप में जहां भारती टीम वर्ड कप जीती, वहाँ पर भी वाइस कैटन हार्दिक पंडिया थे, लेकिन उसके ठीक बात सूरी कुमार यादव को कप्तान बना दिया गया, इस पर कई तरह का विवाद भी वहाँ पर देखने को मिला है, लेकिन अजीत अकरकर ने अब साफ कर दिया कि सूरी कुमार यादव इंजरी का एक एशू था, जिस पर भारी पढ़ गए हार्दिक पंडिया पर, ये वज़या है कि सूरी कुमार यादव टीम इंडिया के अगले कप्तान बन गया, हार्दिक पंडिया बॉल्लांडर के तोर पर खेलने वाले हैं, इस पर गोताक मंभीर साफ कर दिया है कि दोनों अब T20 नहीं खेलते हैं यानि उनके पास अब समय जादा होने वाला है और अगर दोनों चाहते हैं तो 2027 का जो ODI World Cup है वो खेल सकते हैं यानि साफ तर पर कह दिया कि रिटार्मेंट जैसी चीज जिसकी चर्जा चल रही है फिराल उस पर टींग बा कोई फोकस नहीं है मैनेजमेंट किसी को जबरदस्ती डिटार्मेंट नहीं दिलाना चाहता है 2027 का वर्ड कप अभी दूर है लेकिन यहाँ पर गौतम गंभीर के प्लान से साफ नजर आता है विराट कोली के साथ तो इनके रिष्टे अच्छे नहीं है तो गौतम गंभीर और विराट कोली के बीच क्या हमें आँ पर बॉंडिंग देखने को मिलेगी इस पर गौतम गंभीर ने कहा है कि विराट कोली एक वर्ड क्लास अथलीट है, जबरदस खिलाडी है उनका पूरा सम्मान है हमारे रिष्टे शिर्फ ट्यार्पी के लिए नहीं है सिर्फ हमारे बीच जो बातचीत है वो फिर पब्लीक में जादा नहीं होती है, लेकिन ऐसा नहीं है कि हमारे बीच कुछ भी गड़बर है, विराट कोली उनने कहा है कि विराट कोली से उनकी बात भी हुई है जब वो हेड कोच अपॉइंट हुए है, तो उनके बीच रिष्टे काफी अच्छे है, उनने कहा है दोनों का लक्ष सिरीज जीत कराए है, उसके बाद से उनने वाइस कैप्टन अपॉइंट कर दिया गया, सवाल ये उठे के टीम में रिषपपन जैसे खिलाडी भी मौजूद है हार्दिक पंडिया जो कि कैप्टन थे, कई ऐसे सीनिर्स भी उहाँ पर मौजूद हैं, लेकिन उसके बाद शुबमन गिल को ही वाइस कैप्टन क्यों बनाया गया इस पर सीधा जवाप अजीत अगरकर ने दिया उनका कहना है कि शुबमन गिल थ्री फॉर्माट प्लेयर है शुबमन की लहसा नहीं है कि आपको सिर्फ एक फॉर्माट में खेलते हुए दिखाई पड़ेंगे, तीनों फॉर्माट खेलते हैं और भारत का भविश भी हैं, अच्छी उनकी कैप्टन सी स्किल्स हमें देखने को मिली है, हम चाहेंगे कि सूरी कुमार यादव के अंडर में T20 और वंडे उटेस में रोई शर्मा के अंडर में गुरूम करें और आगे चलकर अपना भविश को भी समारें इस प्रेस कॉन्फरेस मेहला कि क्लारिटी यहां पर यह दे दी गई है यानि उनका जो वंडे का भविश है फिलाल वो नजर नहीं आता है गौतम गंभी ने साफ तोर पर वहां कहा है कि देखिए अब हमारे पास अब श्रेयर साइयर है हमारे पास मिडिल लॉडर में केल राहूल है हमारे पास रिश्यापन भी वापस आचुके है तो यहाँ पर सूरी कुमार यादव आपको T20 खिलते हुए देखेंगे वंडे में उनका चैन नहीं किया गया है साफ तोर पर वंडे इंडिकेशन भी दे दिया है कि वंडे में अब सूरी कुमार यादव को कंसीडर नहीं किया जाएगा एक और खिलाड़ी रविंद्र जडेजा जिनका नाम बंडे सीरीज में नहीं आया तो सवाल उड़ गए कि क्या रविंद्र जडेजा का बंडे करियर खत्म हो गया है प्रेस कॉण्फरेंस में ऑजीत अगरकर से सवाल पूछा गया है कि रविंदर जडेजा आखिर कहा है, बंडे सीरीज में उनका नाम क्यों नहीं है, क्या उन्हें रेस्ट दिया गया है, उन्हें ड्रॉप कर दिया गया है, क्या कभी वापस हम बंडे में अब रविंदर जडेजा को खिलते हुए देखेंगे, इस पर अजी देगरकर ने साफ की थी, अभिशेक शर्मा ने, शांदार परफॉर्मेंस वहाँ पर हमें देखने को मिली थी, रुतुराज गायकवार से, जिंबाब्बे सीरीज में, उसके बाउजू दगली सीरीज में उन्हें ड्रॉप क्यों कर दिया गया, अभिशेक शर्मा ने तो सेंचुरी तक लगा फ्यूचर में उन्हें मौके मिल सकते हैं, कोच और सेलेक्टर की स्प्रेस कॉंफरेंस में मौमा शमी को लेकर भी सवाल पूछा गया है, मौमा शमी कब से क्रिकट में वापसी कर सकते हैं, लंबा समय हो गया है, उन्हें क्रिकट ना खेले हुए, आखरी बार 19 नॉम्बर 2023 क इसके बाद से क्रिकट से दूर है, इस पर उन्हें जवाब दिया है कि बंगलादेश के खिलाप जो सीरीज होनी है, टेस्स सीरीज वहां से हमें मौमा शमी वापसी करते हुए दिख सकते हैं, उन्हें सितंबर से पहला टेस्ट मैच खिला जाना है, उमीद की जाए कि शमी उससे पहले वापस आ जाए, गंबीर ने कहा है कि बंगलादेश के खिलाप सीरीज से मौमा शमी वापस आ सकते हैं, तो यहनी भारती क्रिकट के लिए गुड न्यूज है, मौमा शमी जिस तरीके गेनबाजी करते हुए दिखते हैं, अगर वापस आते हैं तो टीम को जरू अभी मौने मौरकल अवेलिबल नहीं है, इस सीरीज में उनकी जगा पर तूसरे कोच हमें देखने को मिलेंगे, मौरकल कपसे जॉइन करेंगे, इस पर तो फिलाल कोई क्लारिटी नहीं है, लेकिन स्रीलंका सीरीज में वो नहीं जाएंगे टीम के साथ, असिस्टेंट कोच उम्मीद है कि इस टीम को चैम्पेन हम जरूर बनाएंगे